नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण और इंटरेस्टिंग सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। मामला है एक बार फिर से तुर्की को लेकर। तुर्की जिसका कि पुराना नाम तुर्की देश हुआ करता था, वहाँ के राष्ट्राध्यक्ष हैं रेसेप तैयब एर्दोगान। इन्होंने भारत को घेरने की कोशिश की है। कहाँ पर? तो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के अंदर इनके द्वारा भारत विरोधी बयानबाजी की गई है। पाकिस्तान प्रेम इनका जो है काफ़ी पहले से है, जिसके चलते भारत का एक प्रोजेक्ट है, उस प्रोजेक्ट को लेकर कहा गया है इनके द्वारा, या फिर कहें कि उसका एक अल्टरनेटिव दूसरा प्रोजेक्ट बताया गया है। कौन सा है वो प्रोजेक्ट, उसकी हम चर्चा करेंगे। और उसके बदले में जो इन्होंने भारत विरोधी हरकत करने का प्रयास किया है, जो बाइडन अमेरिका के राष्ट्रपति ने स्वयं ही इसका जवाब आकर दे दिया है। और साथ में जो बात निकल कर आई है कश्मीर मुद्दे को लेकर, एक बार फिर से यूएनजीए के अंदर इन्होंने अपना राग अलापा है। पाकिस्तान का जो प्रेम है, या फिर कहें तुर्की का जो पाकिस्तान के प्रति प्रेम है, वो जग जाहिर है। भारत विरोधी गतिविधियां जब भी पाकिस्तान के द्वारा की जाती हैं, उसमें तुर्की ने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया है। लेकिन अभी बीच में जो जी ट्वेंटी का सम्मेलन हुआ था, उसके अंदर आए हुए थे जी ट्वेंटी में शामिल होने राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगान। मोदी जी से मुलाकात करते हैं। इनके द्वारा एक स्टेटमेंट दिया जाता है कि जो एशिया है उसके अंदर इंडिया इनका, यानी कहें इंडिया जो है तुर्की का सबसे बड़ा बिजनेस पार्टनर है। इस प्रकार की तारीफ जो है इनके द्वारा की जाती है। लेकिन इसी बीच जी ट्वेंटी के अंदर ही भारत के द्वारा अपना एक प्रोजेक्ट, रोड का प्रोजेक्ट, जिससे कि इंडिया या फिर कहें कि एशिया को यूरोप से कनेक्ट करने के लिए भारत के द्वारा एक रोड का प्रोजेक्ट बनाया गया है, जिसको आप जानते हैं India Middle East European corridor के नाम से, I M E E C के नाम से ये प्रोजेक्ट है। उसको लॉन्च किया था और उसमें भारत ने तुर्की को बाईपास कर दिया, यानी कि इनको कोई भाव जो है नहीं दिया गया था, जिसके चलते नाराज हो गए। अब इनके द्वारा भारत विरोधी हरकतें फिर से शुरू की गई हैं। Turkish President Recep Tayyip Erdogan raises Kashmir issue during UNGA address. इनका जो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में एड्रेस चल रहा था, उसके अंदर कश्मीर का इशू इनके द्वारा एक बार फिर से उठाया गया और साथ में एक प्रोजेक्ट कहें, आज से लगभग एक हफ्ता पहले हमने आपके साथ खबर साझा की थी कि भारत का जो प्रोजेक्ट है उसके विरोध में तुर्की क्यों उतरा है, विस्तार पूर्वक इसके अंदर भी बताया गया था। आप चाहें तो इसको जाकर देख सकते हैं। Turkey in talks for alternative to India Middle East trade corridor plan. जो इंडिया का ट्रेड कॉरिडोर प्लान है उसको, उसके बदले में उसका एक अल्टरनेटिव इनके द्वारा बताया गया है कि इसके बदले में हम दूसरा रोड बना सकते हैं। अब ये India Middle East European economic corridor क्या है, I M E E E C जो ये प्रोजेक्ट है ये आखिर है क्या? तो भारत के द्वारा जी ट्वेंटी सम्मेलन के अंदर इसको पेश किया गया था। भारत चाहता है कि इंडिया की जो कनेक्टिविटी है वो यूरोप, जर्मनी, फ्रांस, इटली जैसे जो देश हैं इन तक कैसे हो। तो इंडिया के माध्यम, इंडिया के द्वारा जो बताया गया है पोर्ट सिटीज़ जो हैं वो अरब सागर के अंदर कनेक्ट होने के बाद यहाँ से हम चलकर यूएई पहुँचें। यूएई के बाद रेलवे लाइन के माध्यम से होते हुए यूएई के बाद सऊदी अरब, सऊदी अरब के बाद जॉर्डन, जॉर्डन के बाद इजराइल होते हुए फिर से पोर्ट कंट्रीज़ का जो कनेक्टिविटी है वो यहाँ हो जाए और सीधे रेलवे लाइन के माध्यम से जो व्यापार है हमारा यूरोप तक हो जाए। अब इसके अंदर तुर्की को आखिर समस्या क्या है? तुर्की जो है हमेशा खुद को एक ऐसा देश मानता है जो कहता है खुद को कि वो है गेटवे ऑफ यूरोप। यानी कहना है इनका कि एशिया और यूरोप को यदि कनेक्ट करना है तो यहाँ बीच में जो तुर्की है इस तुर्की को आपको ज़रूर शामिल करना होगा। और इसी के चलते अपनी इस स्ट्रेटेजिक लोकेशन के चलते पूरी दुनिया को परेशान तुर्की के द्वारा किया जाता है। और भारत ने अपने प्लान के अंदर तुर्की को बाईपास कर दिया। आपको यहाँ कहीं भी तुर्की की कोई अहमियत दिखाई नहीं देती है। इसी की वजह से नाराज हो गया तुर्की। तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयब तैयब एर्दोगन ने यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में एक बार फिर से कश्मीर का मुद्दा उठाया है। यूएनजीए के अठहत्तरवें सेशन में एर्दोगान ने कहा, साउथ एशिया में शांति, स्थिरता और विकास के लिए कश्मीर में न्याय के साथ शांति स्थापित करना बेहद ज़रूरी है। असल में जी ट्वेंटी की तमाम बैठकें हुई हैं, आपने आकर देखा नहीं, कश्मीर के अंदर शांतिपूर्वक बेहतरीन बैठक जो है इंडिया के द्वारा कराई गई है। तो आपको समझना होगा कि कश्मीर के अंदर पहले से ही काफ़ी शांति स्थापित है। इसके लिए भारत और पाकिस्तान को बातचीत और सहयोग के जरिए मामला सुलझाना होगा, ऐसा इन्होंने कहा। आगे इन्होंने कहा कि हम कश्मीर में शांति के लिए जो भी कदम उठाएंगे उसका समर्थन करेंगे। भारत यूएनएससी में एक अहम भूमिका निभा रहा है और ये गर्व की बात है, ऐसा इनके द्वारा बोला गया। अब हमारे जो विदेश विभाग के प्रवक्ता है सिद्धांत सिब्बल साहब, इनके द्वारा बताया गया एट यूएनजीए स्पीच टुडे जो कुछ इन्होंने बोला है ये असल में चाहते हैं कि ये मध्यस्थ बन जाएं बीच में। अब मध्यस्थ ये क्यों बनना चाहते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में? आपने यदि किस कभी भी दो लोगों के बीच में विवाद देखा होगा, उनके बीच में कोई भी व्यक्ति यदि तीसरा व्यक्ति मध्यस्थता कराना चाहता है, मीडिएटर होता है, बीच में बातचीत यदि कराना चाहता है, तो ये तीसरा वाला जो व्यक्ति होता है वो खुद को इन दोनों व्यक्तियों से ज़्यादा ताकतवर या फिर ज़्यादा समझदार या फिर ज़्यादा रसूख वाला समझता है। कुछ इसी पोजीशन में खुद को तुर्की जो है दिखाना चाहता है पूरी दुनिया के सामने कि हम आपकी मध्यस्थता कराएंगे। लेकिन भारत पाकिस्तान जो है वो काफ़ी खुश है। पाकिस्तान काफ़ी खुश हुआ इस बात को लेकर कि इनके द्वारा ये बयानबाजी की गई है। लेकिन भारत एक ऐसा देश है जो कि अमेरिका जैसे देशों को अपने बीच में मध्यस्थता नहीं करने देता। उन तक को हम मध्यस्थ नहीं मानते हैं, चाहे अमेरिका हो चाहे यूके हो, कोई भी डेवलप्ड कंट्री हो, उन तक को हम मध्यस्थ की भूमिका में नहीं मानते हैं, तो तुर्की को हम भला कैसे मध्यस्थ मान सकते हैं। हालाँकि पाकिस्तान जो है वो फूले फिलहाल नहीं समा रहा है। इन्होंने आगे कहा कि तुर्की इस दिशा में उठाए जाने वाले कदम का समर्थन जारी रखेगा। एर्दोगन का यह बयान उनके पुराने बयानों की अपेक्षा काफ़ी हल्का है। पहले ये काफ़ी ज़्यादा सख्त रवैया भारत के प्रति दिखाते थे। साल 2020 की यदि बात की जाए, साल 2020 में एर्दोगन ने कश्मीर को एक ज्वलंत मुद्दा बताया था। इसके साथ ही उन्होंने अनुच्छेद 370 को खत्म करने को लेकर भारत की आलोचना भी की थी। असल में इनका ये रवैया जो है इतना हल्का फिलहाल क्यों होता जा रहा है, क्योंकि इनका तुर्की का विवाद चलता है साइप्रस नाम के एक देश से। साइप्रस के कुछ इलाकों पर तुर्की का द्वारा अपना कब्जा बताया जाता है और भारत अब साइप्रस की तरफ भी अपने कदम बढ़ा रहा है। शायद इसीलिए इनका जो रवैया है वो थोड़ा-थोड़ा हल्का पड़ता जा रहा है। फिलहाल हमने कनाडा की स्थिति जब देखी थी, आपको यदि याद हो अपने से, अपने सेशंस के माध्यम से कई बार हम उसकी चर्चा कर चुके हैं इंडिया कनाडा विवाद को लेकर। कनाडा का जो मामला है उसके अंदर भारत ने किसी भी प्रकार की नरमी नहीं बरती है। भारत बिल्कुल एकदम फ्रंट फुट पर बैटिंग फिलहाल कर रहा है कनाडा के मामले में, जिससे कि पूरी दुनिया को ये संदेश जा रहा है कि अब ये वो वाला भारत नहीं है जो कि कहता था कि हमारे इंटरनल मैटर्स में आप हस्तक्षेप मत कीजिए। अब सिर्फ इतना कहकर छोड़ने वाला भारत नहीं है, बल्कि अब ये भारत प्रतिक्रिया भी देता है और ज़बरदस्त प्रतिक्रिया दी जाती है। साल 2020 में ज्वलंत मुद्दा बताया था। इसके साथ ही उन्होंने अनुच्छेद 370 को खत्म करने को लेकर भारत की आलोचना भी की थी 2020 में। वहीं पिछले साल उन्होंने जोर देकर कहा था कि संयुक्त राष्ट्र रेजोल्यूशन अपनाए जाने के बावजूद कश्मीर अभी भी घिरा हुआ है और 80 लाख लोग फंसे हुए हैं। ये बताते हैं पूरी दुनिया को कि लोग फंसे हुए हैं। हालाँकि भारत की ओर वाला जो जम्मू कश्मीर है उसके अंदर लोग शांतिपूर्ण तरीके से रहते हैं और भारत का काफ़ी समर्थन करते हैं। एट UNGA, ये आप A R I, A R Y news जो है ये पाकिस्तान का एक न्यूज़ चैनल है। ये जो है इस बात को पाकिस्तान वाले काफ़ी प्राउडली कहते हुए दिखाते हैं कि अर्दोगान जो है वो कश्मीर मुद्दे को लेकर इनके समर्थन में है, लेकिन भारत जो है किसी देश को मध्यस्थ नहीं मानता है। भारत अपने अंतर जो हमारे इंटरनल मैटर्स हैं उनको खुद सुलझाने के लिए ही आगे हमेशा बढ़ता है। तुर्की के इस बयान पर पाकिस्तान का भी रिएक्शन आ गया है। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज़ जहरा बलूच ने कहा कि कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि वो संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों और अंतर्राष्ट्रीय कानून के सिद्धांतों के संदर्भ में जम्मू कश्मीर विवाद पर तीसरे पक्ष की मध्यस्थता का स्वागत करता है। इनके लिए जो है पाकिस्तान के लिए तुर्की जो है एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा देश इनके लिए बन गया है, लेकिन भारत जैसे भारत जो है वो किसी भी बड़े देश को भी अपने इंटरनल मैटर्स के अंदर नहीं घुसने देता है। तुर्की सहित कई विश्व नेताओं ने पाकिस्तान भारत वार्ता में ध्यान देने की पेशकश की है। इस मामले पर जब मुमताज़ जहरा बलूच से सवाल किया गया कि यदि तुर्की मध्यस्थ की भूमिका निभाते हैं तो क्या पाकिस्तान इसका स्वागत करेगा, क्या यूएनजीए के अठहत्तरवें सत्र में भारत के विदेश मंत्री के साथ बैठक की कोई संभावना है, इसके जवाब में बलूच जो हैं इन्होंने कहा, भारत के साथ कोई साइडलाइन बैठक की उम्मीद नहीं है। तीसरे पक्ष की मध्यस्थता के संबंध में पाकिस्तान ने हमेशा से तीसरे पक्ष का स्वागत किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा कहा है वह सभी लंबित मुद्दों, खासकर जम्मू कश्मीर के मुख्य विवाद पर भारत के साथ बातचीत करने के लिए तैयार है। अब विदेश मंत्रालय में बात नहीं होगी तो तीसरे व्यक्ति से भारत जो है बात बिल्कुल नहीं पसंद कराएगा। इसी के चलते आगे जो बात आई निकलकर वो India Middle East European economic corridor की हमने देख ली कि भारत के द्वारा जो सुझाया गया प्रोजेक्ट है वो किस प्रकार का है। अब इनके द्वारा, तुर्की के द्वारा जो एक अल्टरनेटिव बताया गया है कि इसके बदले में हम दूसरा रोड प्रोजेक्ट बना सकते हैं, इनके द्वारा जो बताया गया था वो आखिर क्या था, तो आपको इस तस्वीर के इस मैप के माध्यम से वो दिखाई देता है। असल में ये चाहते थे कि इंडिया पर्सियन गल्फ तक पहुंचे, पर्सियन गल्फ तक पहुंच, पहुंचने के बाद ये रोड जो है या कहें कि रेलवे नेटवर्क बनाया जाए ईरान होते हुए, यहाँ इराक, इराक होते हुए, कि इराक के अंदर से ये एक नेटवर्क बनाया जाए। इराक से आने के बाद फिर हम तुर्की में प्रवेश करें और तुर्की में प्रवेश करने के बाद सीधे अंकारा होते हुए ये जो इस्तानबुल नाम की आपको जगह दिखाई देती है, ये काफ़ी स्ट्रेटेजिक महत्व की लोकेशन है। ऊपर ब्लैक सी है, ब्लैक सी के ऊपर आपको रसिया क्राइमिया वाला क्षेत्र दिखाई देता है और बराबर में है यूक्रेन। यूक्रेन एक ऐसा देश है जो कि अपने देश के कुल उत्पादन का पचानवे प्रतिशत गेहूं आज तमाम पूरी दुनिया में निर्यात कर देता है और दुनिया की काफ़ी बड़ी ज़रूरत को पूरा इसके द्वारा इसके ईरान यूक्रेन के द्वारा किया जाता है। जब यूक्रेन और रसिया का युद्ध छिड़ा था, अपनी इस ये ब्लैक सी के बाद वाली जो लोकेशन है इस्तानबुल, जिसको कि पहले प्राचीन समय में कभी कुस्तुनतुनिया के नाम से जाना जाता था, जो कि एक रूट हुआ करता था यूरोप और एशिया के बीच में, भारत और चीन समेत जो सिल्क रूट हुआ करता था उसका वो यहीं से होकर किसी समय गुजरा करता था। उस रूट को या कहें उस पोजीशन को तुर्की फ़िलहाल वापस जाना चाहता है। तो जब वो गेहूं वाला मुद्दा हुआ था रसिया यूक्रेन युद्ध के बाद, तुर्की यूनाइटेड नेशंस के अंदर अड़ गया था कि मुझे भी, कि आपको यहाँ पर पूरी दुनिया को बताना होगा कि तुर्की काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसी वजह से यूक्रेन का जो गेहूं है वो पूरी दुनिया को मिल रहा है। इसी प्रकार से अपनी इस लोकेशन की वजह से तुर्की के द्वारा पूरी दुनिया को हमेशा परेशान किया जाता है। यहाँ आपको सी ऑफ मरमरा दिखाई देता है, आपको कर्च स्ट्रेट वगैरह सारी की सारी दिखाई देती हैं, जो कि आप साफ देख सकते हैं कि एक तरफ है एशिया और एक तरफ है यूरोप। इसी वजह से तुर्किया, तुर्की जो है वो खुद को यहाँ गेटवे अपना बताता है और भारत के द्वारा जो प्लान है उसके अंदर हमने इनको बाईपास कर दिया है। जो हमारा रास्ता है उसमें हम यहाँ होते हुए सीधे सऊदी अरेबिया में प्रवेश करेंगे, सऊदी अरेबिया से जॉर्डन, जॉर्डन के बाद इजराइल और इजराइल के बाद मेडिटेरियन सी में होकर सीधे हम समुद्री रास्ते से कर जाएंगे। यहाँ तुर्कियों को पूरी तरह से बाईपास इंडिया के द्वारा कर दिया गया। विशेषज्ञों की राय है कि तुर्की जिस क्षेत्र से होकर सड़क निर्माण करना चाहता है उसकी सुरक्षा को लेकर काफ़ी चिंताएं हैं। तुर्की चाहता है कि इराक में होकर ये सड़क गुजरे, यह सड़क आईएसआईएस के गढ़ से होकर निकलेगी। असल में यहाँ जो मैप में एक बार यदि आप फिर देखें तो ये जो एरिया आपको दिखाई देगा, इराक वाला साथ में सीरिया वाला, ये जो एरिया हैं ये कभी भी शांत नहीं रहते हैं। ये एरिया बिल्कुल शांत नहीं है। आईएसआईएस नाम के आतंकी संगठन का यहाँ पर पुरजोर दबाव चलता है और पूरी तरह से ये रोड बिल्कुल भी किसी हवाले से ठीक नहीं हो सकता। भारत के मध्य पूर्व कॉरिडोर से चिढ़ा हुआ है तुर्की। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में हस्ताक्षरित मध्य भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे पर, यही जो हमने देखा था India Middle East Economic Corridor IMEECC जो है, इस पर हस्ताक्षर का जिक्र करते हुए तंज कसा गया है कि हम एक ऐसे बिंदु पर स्थित जहां तीन महाद्वीप मिलती हैं, ऐसे में हम सहयोग को बढ़ावा देने वाली किसी योजना के लिए पूरी तरह तैयार हैं। हालांकि यह ज्ञात होना चाहिए कि हमारे क्षेत्र में तुर्की की भागीदारी के बिना ऊर्जा और परिवहन गल-, गलियारों का प्रभावी और टिकाऊ संचालन संभव नहीं है। इनके द्वारा यही बयान दिया गया था छिड़ने के बाद कि नो कॉरिडोर विदाउट टर्की, कि तुर्की के बिना कोई कॉरिडोर पॉसिबल ही नहीं है, ऐसा इनके द्वारा IMEECC project को लेकर बोला गया था। इसके बदले में या फिर कहें कि इसका जवाब तुर्की को प्रेसिडेंट जो बाइडन ने यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के अंदर ही दे दिया। इन्होंने इस ये जो रोड है इसको मील का पत्थर बताया है, कहा है कि पूरे मिडिल ईस्ट क्षेत्र के अंदर या कहें कि इंडिया और यूरोप, एशिया और यूरोप का वाला जो क्षेत्र है मिडिल ईस्ट जो है, इसके लिए बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट और डेवलपमेंट भारत के इस प्रोजेक्ट के द्वारा आने वाला है और भारत के इस प्रोजेक्ट का पूरी तरह से समर्थन खुलेआम जो बाइडन के द्वारा कर दिया जाता है। Biden said that the rail port project is a part of an effort to build a more sustainable integrated Middle East की, मिडिल ईस्ट की मजबूत मिडिल ईस्ट की स्थापना इस रोड के द्वारा की जाएगी। पूरी तरह से भारत के समर्थन में बाइडन के द्वारा बयान किए दिए गए और आप देख सकते हैं ये लेटर भी इनके द्वारा किस प्रकार से जारी किया गया है। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।